जैसा कि आप सब जानते है SSC CPO का exam status जारी हो चुका है कल ही और CPO के बाद आपका SSC STANO का exam होना है तो इसके exam status की बात करूँ तो लगबग 8 या 10 दिन पहले आ जाएंगे यानि 2 से 5 तारीक के बीच में आपके exam status देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं जो हमारा daily का schedule चल रहा है जो कि हमारा कल 18 दिन है यानि 27 सितंबर को हमारा 18 दिन है जो हमारा schedule चल रहा है उसके बारे में बात करते हैं और इसमें थोड़ा सा मैंने change किया है और क्योंकि exam अपास में तो थोड़ा सा बदला आपके इसमें जरूरत थी दूसरी चीज़ी है कि अगर ये सारी चीज़ें आप एक जगे चाहते हो जैसे कि अभी 18 दिन होने वाले हैं तो 18 दिन का content एक ही जगे आपको मिलेगा अब हमारे application पर sparkle education with go up वहां पर अभी तक हमने जितने भी idioms कराई हैं जितने भी synonyms कराई हैं जितने errors कराई हैं वो सारा का सारा अलग-अलग folder बना के मैं यहां पर एक जो free pdf वाले section में upload कर दूँगा तो वहां पर आपको आसानी रहेगी revision करने में भी और उसको पढ़ने में भी daily content आपको यहां पर मिलेगा एक टॉपिक का एक folder बना देंगे वहां पर आपको सारी वीडिया उस topics related वहीं पर मिल जाएगी तो Sparkle education with Gorab application को आपको डाउलोड करना है और वहां पर आप चेक करना अभी एड नहीं किया यह कल तक आपको यह सारा content कल तक एड करने के कोशिश करेंगे बाकी यह daily जो चीजे हैं जो आपको प्रवाइड कराई जा रही है वह टेलेग्राम चैनल पर प्रवाइड कराते है इस पारकल education टेलेग्राम का नाम है और यह जो लोगों लगा हुआ है इस लोगों को देख लेना वहां पर उसको जोइन कर ल करेंगे क्योंकि हमें लगबक 1300 idioms 300 synonyms कवर करने हैं जो कि आपके 2018 से 2023 तक के ही है तो यहीं आपको बार बार पढ़ने नहीं को और एबिवेजन करना है अब एंटonyms की बात करें तो ठेखिए अगर आप synonyms अच्छे से कर रही हो वर्ड बिनिंग एच्छे से याद कर रहे हो तो आपको याद करने की आप में अच्छे से याद करो बस और वैसे मैं अब हमारे पास जादा प्रवाइट कराई जाए क्लियर उसके बाद grammar पर आते हैं यहां पर 8 से 10 बजे हमारे grammar का सेक्षन होता है जिसमें अब हम errors को ही करेंगे और errors के practice बहुत ज़्यादा जरूरी नहीं है errors की बहुत ज़्यादा जरूरी है जो मैं आपको बताता हूं कि इसके solution में से आपको लगबग 20 रूल्स नौट करने हैं कितने 20 रूल बहुत जरूरी है एरर की practice से ज़्यादा जरूरी क्या है तो प्रैक्टिस यानि पढ़ना है उनको प्रैक्टिस करनी है एक घंटा प्रैक्टिस में देना है लेकिन उससे भी ज़्यादा important क्या है कि आपको उसमें से 20 रूल्स नौट करने ही करने है चाहे आपको जैसे मालनों 100 errors मैंने दिये कि 100 errors में से आपको सारे के सारे rules यादे तब भी आप 20 रूल वहाँ पर नौट करने ही करने है तो अभी हमारा 18 दिन इसी तरीके से चलते हुए हो गया जो student इमानदारी से कर रहा होगा वो grammar में काफी improvement अब तक कर चुका होगा और आने वाले समय में दो शार दिन में आपको marathon classes का link में provide कराऊंगा हना मुझे थोड़ा सा समय नहीं मिलता तो मैं तो नहीं ले पाऊंगा marathon class हाँ लेकिन आपके लिए कहीं से जो भी YouTube platform पर जो मुझे अच्छी लेगेगी class उसको में provide कराऊंगा ठीक है grammar की और चाहे vocab की हो यह और भी topics है उनकी भी मेरा अपन किलास आपको दी जाएगी clear link provide कराई जाएंगे तो ठीक है अच्छे से मतलब YouTube पर देखके जो भी अच्छा लगएगा उसके आपको link provide करा दी जाएंगे उसके पाद rest रहेगा आपका एक घंटा 11 से वारा voice और narration आपको दी जाएं homonyms भी आपके आ सकते हैं exam में कुछ words आपको दिखने में सेम होते हैं लेकिन थोड़ा बहुत अंतर होता है और उसी अंतर से उनका meaning भी बदल जाता है clear तो homonyms कहलाते हैं वो जो कि आपको provide करा दी जाएंगे फिर एक से दो करन्ट अफिर की class आपको दी जाएगी जो भी है ठीक है मैं आपको प्रवाइड कराऊंगा कि उसके बाद आपको static gk में important topics मतले static gk पढ़ना है साथ में important topics कौन से topics आपके history के geography के quality के economics के यह important topics आपको पढ़ने है science के उसके बाद reasoning पर आते हैं reasoning में आपको क्या करना है सारे topics द्वारा से revise करने हैं सिलोगिस्म ब्लेट रिलेशन हुआ, सिलोगिस्म वा direction, डाइस, कैलेंडर, mathematical equation, coding, decoding, inequality, Chinese coding, setting arrangement यह सारे topics आपको एक बार फिर से revise करने है हाना अगर आप चाहते हो कि मेरे marks अच्छे आए, हाना 45 प्लस आए तो भाई एक बार इनको revise कर लेना आराम से तुवारा से और यह class जैसे आपके ब्लेट रिलेशन हो गया सिलोगिस्म डाइस, कैलेंडर, coding, decoding यह फिर एक दोर topics मैंने आपको बहुत अच्छे से समझा रख हो गा, clear, तो आप टेलिग्राम चैनल को जरूर जोइन कर ले, इस तरीके साब को reasoning में यहां पर पढ़ना है, 5-6 बजे, समय आप देख लेना यह time लिखा हुआ है, clear, 3-5 आपको यह पढ़ना है, 5-6 यहां पर पढ़ना है, अब क्या करना है आपको देखिए, यहां पर हमार है, तो अभी सिस्टम बढ़िया है, ऐसे करना है, अब यहां पर एक गंटा फिर से रेस्ट करेंगे, उसके बाद आपको 7-9 बजे तक 2 गंटे आपको मौक टेस्ट लगाना है, 2 गंटे का मौक होता है, और देखिए, कोशिश करनी है, कि आपको यह जो प्रिवेशर के मौक है, यह लगाने है, अगर किसी ने लगा रखे हैं, बही कितने हैं लगबग, 19 से अगर मैं बात करू, 19 वाला हो गया, फिर 20, 21, 22, यानि 24 मौक टेस्ट है, अगर किसी ने बहुत अच्छे से लगा रखे हैं, सारे मौक टेस्ट, तो आप मतलब प्रिवेशर पेपर अच्छे नहीं लगाई, तो कोशिश करो, 20 वाले और 21 वाले आप एक्जाम से पहले पहले, जरूर 100 and 1% लगा ले, clear, तो यह तो आपको करना हैं, साथ में क्या करना है, और यह आपको डेली अब एक मौक टेस्ट लगाना है, इससे क्या होगा, आपकी स्पीट बढ़ेगी, दूसरी छीज, थोड़ी वो जो अक्यूरेशिय आपकी, मतलब कम हो रही है, वो अच्छे से इंप्रूब होगी, हाना, छोड़ी-छोडी मिस्टेक साप बचोगी, तो यह आपको क्या करना है, कम से कम, 10-12 मौक टेस्ट आपको लगाने ही, एक्जाम से पहले, रेगुलर एक हो, ठीक है, 9 बच तक अपने मौक टेस्ट लगाया, अच्छे से अनलिसिस किया, आदा पौन गंटा, एक गंटा, फिर क्या करना है, जैसे भी, अगर इंगलिश की बात करें, ग्रामर के टॉपिक में कहीं मिस्टेक है, तो आप सोने से पहले देख सकते हैं, उसको पढ़ सक का, फिर जो भी मौक टेस्ट में मिस्टेक हुई आपकी, वो यहाँ पर अपने, उसी समय पर आप जैसे, अगर वो कैप में मिस्टेक है, तो यहाँ पर आप नोट कर सकते हो, ग्रामर में तो इस वाले सेशन में आप नोट कर सकते हो, उस वाले गंटे में, या फिर किसी भी आपके पॉलिटी में एकोनोमिक्स में किस टॉपिक से कोशन पूछे जा रहे हैं तो वहाप उसी पिरियड में उसी घड़े में आप वहापे नौट कर सकते हो उसको पढ़ सकते हो जो भी होगा वो मैं आपको कर इसमें इंफर्मेशन दे दूँगा टेलेग्राम वीडियो बनाने के उसमय नहीं मिल पाता तो इसलिए जो भी अपडेट आती है मैं टेलेग्राम पर दे देता हूं तो आपको टेलेग्राम चैनल ज़रूर जोइन करना है उसके बाद कोई भी जोब करने कि चीजों से बचेंगे ओके पड़ाइ में समय दो और अच्छे से अपनी तयारी करते हैं और किसी को भी ज़्यादा हैजिटेट नहीं होना टेंशन नहीं लेनी अराम से बिंदास होके पड़ाई करो अगर आपने मेहनत करीए आपने अच्छे से पड़ा है तो तो यहीं पर मिलते हैं टेलिग्राम पर जल्दी से आप इसको जोइन कर लीजिए साथ में अप्लिकेशन भी आपको जोइन कर लिना आए कॉंटेक्ट नंबर की अगर बात करें तो यहां पर चलिए मैं कॉंटेक्ट नंबर लिख देता हूं किसी को अगर प्रॉब्लम हो चलिए ठीक है थैंक यू और मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में बाई